Happy retirement life. रिटायर होना जैसे बड़ा गुनाह हो गया, अपने ही घर में जैसे उपेक्षित हो गया। जब तक सर्विस में था बड़ी पूछताछ थी, घर तथा रिश्तेदारों में बड़ी इज्जत थी। अब तो खाली समझ तरह तरह के काम बता देते हैं, जैसे अब केवल उनको करने के लायक ही बचे हैं। बहू से अगर चाय पीने की डिमांड होती है, पहले बच्चे को घुमा कर लाओ कंडीशन होती है। ऐसा लगता है रिटायर होने से जैसे मेरी अपनी सरकार गिर गई। सात जन्मों का वादा निभाने वाली पत्नी भी अपोजिट पार्टी में मिल गई। अब तो पत्नी भी सुनाने में पीछे नहीं है रहती, मौका मिलते ही सुनाने को आगे है आ जाती। कहती है, सारा दिन सोफा तोड़ते हो, मोबाइल में आंखें फोड़ते हो, दोस्तों से गप्पे मारते हो, थोड़े बहुत घर के काम भी निपटा लिया करो। कहती है, सारा दिन सोफा तोड़ते हो, मोबाइल में आंखें फोड़ते हो, दोस्तों से गप्पे मारते हो, थोड़े बहुत घर के काम भी निपटा लिया करो। योगा करता हूँ तो सब हंसते हैं, कहते हैं आप मरने से क्यों डरते हैं? मैं कहता हूँ भाई मरने से नहीं डरता, पर अभी अभी तो रिटायर हुआ हूँ, मरना तो है ही है एक दिन, कुछ पेंशन को भी तो एंजॉय करूँ। सुबह उठकर मॉर्निंग वॉक को निकलते हैं, जवानी वापस लाना चाहते हैं, बच्चे चटकारे लेते हैं। ये सब करता हूँ बॉडी फिट रखने के लिए, बच्चों पर निर्भर ना होना पड़े इसके लिए। मेरा अपना लाइफ स्टाइल है, मेरा अपना अस्तित्व है। रिटायर हो गया तो क्या मेरा अपना व्यक्तित्व है? नहीं, मैं ऐसे हार नहीं मानूंगा, किसी के सामने नहीं झुकूंगा। जब तक जीऊंगा अपनी मर्जी अपनी शर्तों पर ही जीऊंगा, अपनी मर्जी अपनी शर्तों पर ही जीऊंगा। क्योंकि रिटायरमेंट कोई अभिशाप नहीं है, यह एक नेचुरल प्रक्रिया है। जब पुराने लोग रिटायर होंगे तभी नए लोग आएंगे, इसलिए हमें रिटायर्ड लोगों की खूब सम्मान और उनको इज्जत देनी चाहिए। मेरी ये कविता सभी सेवानिवृत्त लोगों को समर्पित है।